नमस्कार, स्वागत आपका Self Study के चैनल पर और आज हम अपनी इस वीडियो में कवर करने वाले हैं कि भारत में, क्या पूरे भारत में समान नागरिक सहीता लागू हो सकती है यानि Uniform Civil Code अब Uniform Civil Code क्या भारत के समीधान में कहीं लिखा हुआ है बेशक भारत के समीधान में इसका वर्णन किया हुआ और Uniform Civil Code के लागू होने से क्या-क्या चीज़ें हो जाएंगी और इसके लागू होने पर क्या-क्या चैलेंजिस आ सकते हैं उन सब चीज़ों काम कवर करने वाले हैं और इसका विरोध क्यों किया जाता है बई इसके बारे में समीधान में भी लिखा गया है UCC के बारे में बावजूद इसके वहाँ पर बोला गया है समीधान के अंदर कि आप Uniform Civil Code को लागू करेंगे बावजूद इसके Uniform Civil Code अब तक लागू नहीं हुआ भारत में क्यों नहीं हुआ क्यों लोग इसका विरोध भी करते हैं क्या इसके पीछे वो reason देते हैं तो इन तमाम बातों को हम अपनी इस वीडियो में cover करने वाले हैं वीडियो में आगे बढ़ने से पहले PDF के लिए माँ आप लोगों को बता देता हूँ description box में telegram का इक link दिया मिलेगा तो जाकर आप वहां से इस वीडियो की PDF जो है वो download कर सकते हैं तो चलिए start करते हैं अभी बात करें कि यह जो विशय है uniform civil court का वो अभी आपके सामने क्यों आए क्या ऐसा हुआ है क्या कि uniform civil court जो है वो जो चर्चा है वो अभी सामने आ रही है तो ऐसा कुछ हुआ है कि देखिए PIL जो है वो supreme court में डाली गई काफी जो petitioners हैं यह ची करता हैं उन्होंने PIL यानि कि public interest litigation जो वो supreme court में डाली और कहा गया कि पुरे देश के अंदर जो UCC है यानि uniform civil court जो है वो लागू किया जाए अब supreme court ने बोल दिया भाई साब कि सरकार को कि आप करिए uniform civil court जो है वो आप लागू करिए तो ministry of law ने यानि government ने जवाब दिया ministry of law and justice ने supreme court को कहा कि देखिए court के पास वो power नहीं है सिर्फ और सिर्फ पार्लियमेंट के पास वो power है कि वो low बना सकती है इंस के उपर UCC के उपर तो और साथ ही साथ का कि करिप्या करके जो आपके पास जो ये याचिकाएं आई है यानि ये जो PIL आई है तो उनको खारिज करने का अपना काम करिए तो ये supreme court को जवाब दिया गया किसके दौरा जो government है उसके दौरा इसके अलावा हम बात करते हैं जो PIL है इसमें क्या-क्या बोला गया है देखिए जो petitioners हैं इन्होंने कहा है कि देखिए विवहा तलाक, भरन पोशन गुजारा भत्ता गुजारा भत्ता यानि कि जो आपने अलिमेनी सुनी है जो डाइवोर्स के बाद जो दी जाती है एक पत्तनी को एक पती के दौरा कि गुजारा भत्ता हो जाएगा उसकी लाइफ जो वो सही से निकल जाएगी तो वो वाली चीज़ आती है अभी मैं आप लोगों को यूसी से समझाता हूँ थोड़ा बहुत आपको फिर उसके बारे में भी आपको डिटेल से बताऊंगा देखी यूनिफॉर्म सीविल कोड का मतलब है कि हमारे देश में जो अलग-अलग लो चलते हैं जैसे हिंदू हो गए और जो मुस्लिम्स हो गए इनके अपने लो चलते हैं परसनल लो चलते हैं इनके भई हिंदू में हिंदू के अकोडिंग शादी होती है हिंदू के अकोडिंग तलाक होता है मुस्लिम्स के अंदर मुस्लिम के अकोडिंग शादी होती है मुस्लिम्स के में जो तलाक होता है वो अपने ही personal law के according वहाँ पर किया जाता है तो हर एक अपने अपने एक personal law है तो ये याचिका करता क्या कहते हैं कि जो ये आप विवा इन दोनों communities में या अलग-अलग communities हैं उनके अंदर जिस तरीके का विवा हो रहा है और जो तलाक हो रहा है या फिर जो एलिमेनी दी जाती है तो ये जो सब चीजें हैं आप एक कर दीजिए वह इनका personal law यहाँ पर जो Muslims का personal law है इनको हटा कर आप एक समान इन दोनों को या फिर जितनी भी communities हैं बारत के अंदर उन सब को एक ही दाइरे में लेके आ जाईए ये बात वोली इस PIL के अंदर साथ इसाथ जो याचिकाओं में तलाग के कानूनों के संबन में जो भी जो विशंगतियां यानि की जो irregularities हैं anomalies हैं उनको दूर करने के उन्होंने मांग की है कि सभी नागरिकों के लिए एक समान बनाने चाहिए जो वो तलाग से related हो अगर कोई बच्चा गोद लेना हो या उसकी guardianship की बात करती हैं तो इन सब चीजों को जो है आप एक ही मतलब कहते हैं कि छट के नीचे आप लेकर आ जाईए आप अलग-अलग personal लो यहाँ पर मत चलने दीजिए यह याचिका करताओं ने सुप्रीम कोट में PIL डाली थी और इस PIL को खारिज करने की मांग जो है वो government के द्वारा की गई है government का क्या रुक रहा है देखिए नियाले जो है यानि जो court है इस मामले में कोई भी कोई भी mark दर्शन नहीं दे शकती क्योंकि यह जो बात आती है आप UCC की बात कर रहे हो यह सब चीजें जो है वो issue किसके द्वारा की जाएंगी यह जो फैसला है वो किसके द्वारा किया जाएगा यह फैसला किया जाएगा जो elected representative है जो चुने हुए परतिनी दी है वो फैसला करेंगे इसके ओपर विधाय का जो है वो कानून पारित करेगी उसके पास power है वीटो करने की ना कि court के पास है और क्या government ने कभी सोचा नहीं कि भारत के अंदर UCC जो है वो लागू की जाएगा बेशक सोचा है और अब का नहीं है अभी आप सोचो कि कि रातो रात में आ गया किया UCC नहीं बहुत पुराना अंग्रेजों के टाइम का ये बहुत पुराने टाइम से चलता आ रहा है अभी आप लोगों को बताएंगे थोड़ा बहुत ही त्याज इसके बारे में तो भारत ने भी भारसरकार ने भी मतलब UCC के उपर कानून बनाने की इसके उपर की थी कोशिश कोशिश करने के पिछे इन्होंने क्या क्या तो जो हमारे देश के अंदर लोग मिनिस्ट्री हैं उन्होंने एक लोग कमिशन को कहा था कि आप एग्जामिन करिये जो भी हमारे देश के अंदर जो अलग-अलग communities हैं जो sensitive area है इनके अदर आप depth में study करिए जो भी अलग-अलग personal लोग हैं आप उनके बारे में जानिये और बताईए कि अगर UCC हम लागू करते हैं तो उनके उपर उसका क्या-क्या परभाव पड़ता है यह government ने किया हुए अब यह 21 लोग commission था इसने अपनी report अगस 2018 में परिवार कानून सुधार इस सिर्चक से प्रामर्श पत्र में जारी भी किया था लेकिन क्या हुआ 21 जो लोग commission था उसका कारेकाल जो है 28 अगस्त को ही खतम हो गया था सब कोशिश की बाद में ऐसा कुछ आगे बढ़ा नहीं एक तो यह government का रूख हो गया अब बात कर लेते हैं कि UCC होता गया थोड़ा बहुत हम इसके परिचे में about में जाते हैं समान नागरिक सहिंता यानि कि uniform civil code इसको short form में बोलेंगे UCC पूरे देश के लिए एक समान कानून एक समान बोले तो जैसे आपने सुना ना GST एक समान आपके सामने या text लगता है पूरे देश के अंदर ऐसे ही एक समान कानून आएंगे यह कहा जाता है UCC के अंदर कि साथी सभी धार्मिक समुदायों के लिए चे वो आप विवा की बात कर रहे हो चे आप तलाग की बात कर रहे हो चे आप विरासत की बात कर रहे हो यह जो है एक ही कानून लेके आएंगे यानि कि हर एक के लिए यह वो पर्सनल लो नहीं चलेगा जैसे हिंदू के लिए Hindu marriage act चलता है Muslim के लिए Muslim Personal Law चलता है तो अब वो नहीं होगा अब एक ही लेकर आएंगे ये प्रावधान किया जाता है UCC के अंदर क्या समिधान में कहीं इसके बारे में लिखा हूँ है बेशक लिखा हूँ है Article 44 Directive Principle of State Policy के अंदर ये बात बोली गई है कि जो Government है जो सरकार है जो भारत राज्य है राज्य भारत जो है वो पूरे देश के अंदर नागरिकों के लिए एक समान एक समान नागरिक सही था यानि कि UCC जो है वो लाने का प्रयतन करेगी यहाँ पर देखी क्या बोला गया है प्रयास करेगी यह बात यहाँ पर बोली गई है कहाँ पर आर्टिकल 44 में आर्टिकल 44 किसमें आता है रज्य के नीतीनी देशक तत्तों में ऐसा नहीं है कि नहीं बोला गया है समीधान में यह बात लिखी गई थी तो जब समीधान में लिखी गई थी कि शुरुआत में नहीं कर देना चाहिए था देखे उस वक्त वो चीजें कर नहीं सकते थे क्योंकि देश आजाद हुआ था हमारे देश के अंदर एक धर्म निर्पेक्ष पद्शब जो है वो भी जोड़ा गया था तो धर्म निर्पेक्ष का उस वक्त चीजें बोली गई है UCC लाने की वो कहीं ना कहीं जो हमारे प्रियंबल के अंदर जो धर्म निर्पेक्ष शब्द है उसको मजबूत करने का ये काम करता है अब थोड़ा बहुत हम इसके बैक्ग्राउंड में जाते हैं देखिए UCC की जो अफधारना का जो विकास है वो अपनिवेशिक यानि की कॉलोनियल जब भारत के अंदर ब्रिटिश का राज हुआ करता था तब से हुआ था देखिए ब्रिटिश सरकार जो है 1835 में अपनी एक रिपोर्ट प्रस्तुत की जिसमें अपरादों के लिए सबूतों के लिए इन जैसें के लिए विविन विशों पर भारतिय कानून का कोडिफिकेशन में यानि कि उन में एक रूपता कोडिफिकेशन की बहुत ज़ादा जरूरती और उसके उपर बल दिया गया था अब यहाँ पर किस किस के उपर अब ऐसा नहीं है कि मुस्लिम्स का अपराद अलग चल रहा है हिंदों में अलग चल रहा है तो आप इनको अलग-अलग डील करिए नहीं भई इन सब के लिए एक है अगर किसी ने मडर किया चिए वो हिंदू और मुस्लिम हो उनको जो है वो कानून के अंतरगत रखा जाएगा और उनको वही समान मुले तो मडर के लिए अगर उमर कैद की एकर हिंदू को दी जारी है वही मुस्लिम को दी जाएगी सब चीजें यहाँ पर की गई थी लेकिन इस रिपोर्ट में भी हिंदू और मुस्ल्मानों के जो व्यक्ति जो परसनल है छी वो शादी करने के हो जी वो तलाख लेने के हो जी वो सन्तान को मतलब गाडिन्शिप के लिए हो या फिर वो जाइदाद के लिए हो ये जो परसनल हो थे उनको इन सब चीजों से बाहर रख दिया गया था और जो ब्रिटीश आशन जो भारत के अंदर जए एक तरीके से अंत होने की कगार पर था तो उस वक्त ये जो व्यक्तिकत मुद्दे जो थे पर्सनल जो इशूस थे वो बहुत जादा बढ़ गए थे और इतने जादा बढ़ गए थे कि सरकार को 1941 के अंदर हिंदू जो लो हैं उनके कोडिफिकेशन के लिए एक B.N. Rao कमीटी का उसको गठित करना पड़ा था मजबूर हो गए थे और इसने यहाँ पर कुछ अपनी रिकमेंडेशन भी दीगी थी और इन रिकमेंडेशन यानि कि इन सिफारिसों के अधार पर हिंदूओं बोदों जैनों और सिखों के लिए यानि कि जो निर्व वसियत यानि कि ऐसे लोग जिनकी डैथ हो गई हो बिन गया था और हलांकी में बात कुरू मुस्लिम, इसाई और पार्सी इन लोगों के लिए अलग विक्तिकत कानून भी चलते हैं तो यह सब चीजें होगे हमारे सामने 1835 के अंदर एक तरीके से UCC के अवधारना जो है वो विकास होने लग गई थी तो एक ही होगे हमारे सामने अब बात करते हैं देखें कानून में समरुपता लाने के लिए विभिन न्यालों ने अकसर अपने निन्यों में कहा है कि सरकार को एक समान यानि यूशिसी लाने को सुनिश्चित करने के तरफ इसकी दिशा में प्रेतन करना चाहिए कि बार बार जो भी कोर्ट्स हैं उन्होंने कहते आएं गवर्मेंट को कि आप एक काम करिए आप यूशिसी लेकर आईए यूशिसी लेकर आईए और सबसे बड़ा तो आप देखेंग पूरे भारत को उस वक्त हिला के रख दिया था एक्चुल में यहां पर शाबानो जो थी उन्होंने तलाक लिया था मतलब कि एहमद खान ये वकील थे तो इन्होंने तलाक दे दिया था अपनी वाइफ को और वाइफ को तलाक देने के बाद जब वाइफ कोर्ट में गई ही वाइफ को तलाग दे दिया है तो मैं उससे कोई भी तालुक ना रखूँ अगर मैं इनको पैसे दूँगा तो यानि मेरा उनसे संबंद रहेगा और जो मेरे इसलाम के खिलाफ है तो आप मुझे मेरे धर्म को मानने से कैसे मना कर सकते हो ये बात उन्होंने तब बोली थी तो एक तरीके से आप देखें आर्टिकल 25 जहां पर ये बोला गया है कि आप अपने धर्म को मान सकते हैं उसका परचार परसार कर सकते हैं आज सुप्रीम कोट उसके उपर विरोध एक तरीके से निर्ने वहाँ पर देना पड़ रहा था कि शाह बानो केस के अंदर तो वहाँ पर एक तरीके से सुप्रीम कोट ने कहा था कि कुछ मी नहीं आपको देना पड़ेगा यहाँ पर इनको ऐलिमनी देनी पड़ेगी और उस वक्त तो राजिव गांदी की सरकार हुआ करती थी और एक तरीके से यहां पर राजिव गांदी की सरकार में क्या हुआ राजिव गांदी जी ने यहां पर मुस्लिम्स को खुश करने के लिए एक लोग बना दिया और जिसमें कहा गया कि आप जो भी मुस्लिम व्यक्ति अपनी वाइफ को तलाग देता है तो वो 90 दिन तक ही उसका भरन पोशन करेंगे यानि कि उसको ऐलिमनी देंगे 90 दिन अब 90 दिन में क्योंकि इसलाम में उस वक्त या फिर कहें कि इसलाम में ऐसा होता है कि अगर कोई व्यक्ति अपनी कोई मेल जो है अपनी वाइफ को अपनी वाइफ को अगर तलाग देता है तो 90 दिन तक जो वाइफ है वो किसी से शादी नहीं कर सकती तो वह जो समय है उस वक्त के लिए बोला गया था और ये समझ लीजे ये राजीव गांदी जी कि उस वक्ती सबसे बड़ी भूलती गलती थी जो भी था इतना ऐसा खराब डिसीजिन था जिसके कारण उनका पॉलिटिकल करियर खराब हो गया था ये किसी को पसंद नहीं आया था ये क्या चल रहा है भई अपीज करने की कोशिश की जा रही है मुसलिम्स को यहां पर तो यह सब वोट बैंकिंग चलने लग गई थी तो यह बहुत जादा एक मामला यहां पर तूल पकड़ा था 1985 का यह बहुत इंपोर्टन चीज है और प्राय यह तर्ग भी दिया जाता है कि जो ट्रिपल तलाग है जो बहु विवा है जैसी यह जो परताएं जहां पर महिलाओं के समान की बात आती है उनकी गरीमा पूर्ण जीवन की बात आती है तो यह उनके उपर बहुत नेगिटिव इंपेक्ट डालता है जो भी पर्सनल लो है तो के अंदर ने सवाल उठाये भी है कि जो धार्मी प्रताओं को जो समिधानिक शुरक्षा दी गई है उन प्रताओं तक भी विश्तारित होनी चाहिए जो मौलिक अधिकारों का उलंगन करती है मौलिक अधिकारी तो आते हैं इसके अंदर किसी वेक्ति के किसी महिला के कि आप उसका उलंगन कैसे कर रहे हो लेकिन हो तो रहा है न उसके अंदर तो यह सब चीजे होगे हैं हमारे सामने अब भारत में जो यूनिफॉर्म सिविल कोड है उसकी स्टेटस कै वो जान लेते हैं देखे वर्तमान में अधिकांस भारतिय कानून जो है वो यूनिफॉर्म सिविल कोड के तरीके से ही काम कर रहे हैं उसका पालन कर रहे हैं, जैसे कि भारतिया अनुबंध अधिनियम 1872, नागरिक परक्रिया सहींता होगी, संपत्ती हस्तांतरन अधिनियम 1882, भागीदारी अधिनियम 1932, साक्षय अधिनियम 1872, यहाँ पर इंग्लिश में भी लिका हुए, इंडियन कॉंट्रेक्ट एक्ट हो हो गया, civil procedure code हो गया, transfer of property act हो गया, partnership act हो गया, evidence act हो गया, यह सब चीजें इंग्लिश में यहाँ पर लिक्य हुए है, हालां यह सब चीजें जो है, इसमें uniform civil code के तरीके से ही वेवार किया जाता है, यहाँ पर ऐसा नहीं है कि किसी का personal हो है, हिंदू का personal हो है, मुस्लिम का personal हो हो है, परन्तु, धर्म निर्पेक्षता यानि सेकलिजम संबंधी कानूनों में अभी भी बहुत ज़्यादा विविदित्ता पाई जाती है, हाली में कई राजों ने एक समान रूप से motor 1 अदिनियम 2019, उसको लागू करने से इनकार कर दिया था, तो यह तो बहुती बड़ी चीज़ हो जाती है, वर्दमान में केवल गोवा इकलोता है किसा राज जाय है जहां पर UCC लागू है, और बहुत अच्छे से चल भी रहा है, यहां पर, ऐसा भी नहीं है कि भारत में लागू नहीं है, भारत में लागू भी है, तो एक्जाम में पूछ लिया जाते है कि भ आज के समवेधन शिल वर्ग को सरंक्षन देखे जो यूनिफर्म सीविल कोड है उसका जो मेन उदेश्य यानि कि जो एम है महिलाओं और धारमिक अलब संक्यों सहीत जो समवेधन शिल वर्ग है उनको समाजिक सुरक्षा परदान करना जब कि एक रुपता जब ये एक रुप है वो भी मैं आप लोगे साथ डिसकर्ष करूँगा दूसरा इससे क्या फाइदा होगा देखे कानूनों का सरली करन हो जाएगा मतलब कि बहुत सिंप्लिफिकेशन कर दिया जाएगा लोग का देखे समान नागरिक सहीता जैसे कि विवा होगी विरासत होगी उत्रादिकार समेट अलग-अलग जो मुद्दे होते हैं जो आज की डेट में कानून को इतना जादा कॉंप्लेक्स कर रखा है वो चीजें जो है वो सरल हो जाएगी इससे परिणाम क्या होगा जो यूनिफॉर्म सिविल कोड है सभी नागरिकों पर लागो होगे चाहे वो किसी भी धरम क और किसी भी चीज में वो विश्वास रखता उनके ओपर एक ही कानून चलेगा अब धर्म निर्पेक्स्ता की सिंधानत को इससे और बल मिलेगा जो हमारे देश में परस्तावना में बात करें समिधान की परस्तावना में जो एक सेकुलर वर्ड जोड़ा गया है उस सेकुल रेंडर बाइस है वो खतम हो जाएगा इससे अब चुनोतियां क्या आती है तो भई आपने फाइदे तो चुन लिए भई सिंप्लिफिकेशन हो जाएगा नियाए मिलने लग जाएगा अब बात करते हैं कि इतनी अच्छी हो रही है तो लागू करने में दिक्कत क्या है तो अगर मैं हिंदूओं की अगर मैं बात करूँ तो ये मानना कि हिंदू सब जगह एक है ये भी एक मित है जहां पर अगर आप देखते हैं उत्तर भारत में उत्तर भारत में हम होता है कि रिलेटिव जो हमारे रिलेटिव होते हैं उनके हमारे जो रिलेटिव में जो क्लोस हो है वहाँ पर भी तो बहुत जादा डैवर्सिटी हमें देखने को मिलती है और समीधान के दोरा जो नागलेंड है मेगाले और मिजोरम है जो वहाँ के जो स्थानी रितिरिवाज है उनको सुरक्षा खुद समीधान ने दे रखी है आप कैसे लेकर आ जाएंगे यूसी सी यहा ना भाई एक जटिल कार रहे हैं कि आप एक तरीके से आप शादी जाई इस तरीके से कर लिजी इतलाग इस तरीके से कर लिए यह बहुत जादा एक कठिन कारे हो जाता है यहाँ अब संपर्दाइक्ता की राजनीती के संदर्ब में की जाती है यानि अपने फाइदे के लि majority है यह उनके हक में जाएगा इस तरीके से इसको देखा जाता है समयधानिक बादा क्या थी है जहां article 25 बात करता है कि आप अपने धर्म को मान सकते हैं उसका परचार परसार कर सकते हैं कानून के आप मतलब कानून में आपको सब चीजें दी गई है तो एक तरीके से यह article जो 14 है उसके एक तरीके से आप देखेंगे ना तो यह दिक्कत आ जाती है इसके अलावब आगे की रहा क्या सकते हैं देखें आगे की रहा तो यह जो सकते हैं कि गौवर्मेंट है जो society है वो एक साथ एक दूसरे के साथ आए एक दूसरे के जो विश्वास है उसको वो मजबूत करें और important यह है कि जो racist conservative है उनको दूर करने की बजाए जो separate aspects उनके उपर आप target करिए जैसे कि शादी हो गई गोद लेना हो गया या फिर मैं बात करूं कि उत्रादिकारी हो गई तो इन सब चीजों को आप target करिए तो यह सब चीजें करने से ही जो है आने वाले time में जो यह UCC जो है वो शायद लागू हो पाए ध पीडियेफ में आप लोगों को अलेटी बता चुका हूं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलेग्राम का एक लिंक दिया मिला है आपको वहां से इस वीडियो की पीडियेफ मिल जाएगी तो बस आज के लिए इतना है था थैंक यू फॉर वाचिंग इस वीडियो